नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the level 10 studies में। आज हम 18 नवंबर 2020 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। पीडीएफ आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है बेंगलुरु टेक टेक समिट, ठीक है, 2020 का विषय क्या है? और इसका सही आंसर है option D, next is now. Prime minister Narendra Modi जो कि इनॉग्रेट करेंगे बेंगलुरु टेक समिट 2020 इस मंथ 19 नवंबर को, ठीक है। इस बार की जो थीम होगी समिट की वह है नेक्स्ट is now. ये जो समिट जो है वह जितनी भी की चैलेंजेस हैं, ठीक है, कोरोना महामारी के बाद में जो पूरा वर्ल्ड फेस कर रहा है, जो भी प्रॉब्लम्स हो उनको सॉल्यूशन प्रोवाइड किया जाएगा, उन सारी प्रॉब्लम्स को एड्रेस किया जाएगा with the help of the technology and innovation, और हेल्प ली जाएगी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड इलेक्ट्रॉनिक्स और बायोटेक्नोलॉजी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के सर्वश्रेष्ठ शहरों की रिपोर्ट के अनुसार किस शहर को सूची में शीर्ष स्थान दिया गया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, लंदन। लंदन जो है वह वर्ल्ड की वर्ल्ड की बेस्ट सिटीज़ की जो रिपोर्ट रिलीज़ की गई है उसमें इसने लंदन ने टॉप किया है इस लिस्ट में, और लंदन जो है वह वर्ल्ड की बेस्ट सिटीज़ में से एक है। जबकि इंडिया में बात करें तो इंडिया की सिर्फ एक ही जो सिटीज़ है वह इस लिस्ट में है और जिसकी रैंक है 62, जिसका नाम है दिल्ली, और इसमें टॉप किया है लंदन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया में पहला सौर ऊर्जा सक्षम कपड़ा मिल किस राज्य में है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में स्टेट में first solar powered enabled textile mill जो है वह एशिया में स्टार्ट किया गया है। महाराष्ट्र में ही पहला solar power enabled textile mill, ठीक है, और यह एशिया का पहला ऐसी मिल है जिसमें सोलर पावर, मतलब कि जो सोलर एनर्जी होती है ना, उससे पावर आ रही है इस मिल में, इसलिए यह न्यूज़ में है। और यह एशिया की पहली ऐसी मिल है जहाँ पर सोलर पावर, मतलब इस मिल को चलाने के लिए सोलर पावर यूज़ की जा रही है। ये जो मिल है वह महाराष्ट्र के परवानी डिस्ट्रिक्ट में है, और ये ऑलरेडी मतलब ये जो प्रोजेक्ट है, ठीक है, यह प्रोवाइड कर रहा है जॉब्स कई सारी वुमेन्स को जो इस डिस्ट्रिक्ट में है। अगर हम महाराष्ट्र के कुछ रिवीजन की बात करें तो रोपैक्स सर्विस जो कि बहुचर ढाका से लेकर मांडवा अलीबाग तक चलाई जा रही है, ठीक है, ये महाराष्ट्र में चलाई जा रही है। यह एक वाटर ट्रांसपोर्ट सर्विस है और यह project eastern water front development के तहत आता है। नेक्स्ट है, महाराष्ट्र की गवर्नमेंट ने औरंगजेब एयरपोर्ट का नाम बदलकर छत्रपति संभाजी महाराज रख दिया है। माथेरान एक हिल स्टेशन है जो कि महाराष्ट्र में ही स्थित है। महाराष्ट्र ने इंट्रोड्यूस की एक new agro tourism policy. Next point है महाराष्ट्र में, ठीक है, महाराष्ट्र जो है वो फर्स्ट स्टेट है जिसने अनपैक्ड और लूज सिगरेट और बीड़ीज की सेल को बैन कर दिया है। महाराष्ट्र का बुल्ढाना पैटर्न जो है वाटर कंजर्वेशन का, उसे नेशनल रिकॉग्निशन मिल गया है, मतलब काफ़ी अच्छा वाटर कंजर्वेशन पैटर्न है बुल्ढाना का। नेक्स्ट है लोनार लेक जो है वो महाराष्ट्र में ही स्थित है और यह एक नेशनल जियो हेरिटेज मॉन्यूमेंट है। और ये जो लेक है यह एक मेट्रॉइड के अर्थ पर टकराने से बनी थी और अभी हाल ही में इस लेक का कलर जो था वह पिंक हो गया। नेक्स्ट है आषाढ़ी एकादशी फेस्टिवल, यह महाराष्ट्र में ही सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है union minister of state for communication जिन्होंने इनॉग्रेट किया है Bharat air fibre service Maharashtra के अकोला में, Bharat air fibre services. Next point है यहाँ पर ही लॉन्च किया गया my family my responsibility programme जो कि कोविड नाइन्टीन को फैलने से रोकेगा। सावंतवाड़ी जो टॉयज़ है वह महाराष्ट्र में ही बनाए जाते हैं। स्टैटिक इन्फॉर्मेशन की बात करें तो सीएम यहाँ के उद्धव ठाकरे हैं, महाराष्ट्र के गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी। यहाँ पे जो रामसर साइट्स हैं, ठीक है, फर्स्ट रामसर साइट्स जो है यहाँ पर वह नांदुर है, ठीक है, जो कि नांदुर माधमेश्वर है। जबकि यहाँ पे एक और रामसर साइट्स अभी हाल ही में बन गई है, जो लोनार लेक जो है वह महाराष्ट्र की सेकेंड रामसर साइट है। नेशनल पार्क यहाँ पे गुगामल नेशनल पार्क, नवेगांव, पेंच, संजय गांधी, चंदोली और तड़ोबा। अगर हम यहाँ पे महाराष्ट्र में बॉक्साइट प्रोडक्शन की बात करें तो जो प्लेसेस हैं जहाँ पर बॉक्साइट का प्रोडक्शन होता है वह है थाने, पुणे, सतारा, कोल्हापुर और रत्नागिरी हैं। जबकि मैग्नीज प्रोडक्शन की बात करें तो रत्नागिरी, सिंधुदुर्ग, भंडारा और चंद्रपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which bank has launched मुंह बंद रखो कैंपेन, और इसका सही आंसर है H D F C bank. H D F C bank limited ने अनाउंस किया है, ठीक है, ये कैंपेन मुंह बंद रखो कैंपेन। और ये जो कैंपेन है वह जितने भी हमारे साइबर फ्रॉड्स होते हैं, ठीक है, उनको रोकने के लिए यह कैंपेन चलाया जा रहा है। इंटरनेशनल फ्रॉड अवेयरनेस वीक की बात करें तो 15 नवंबर से लेकर 21 नवंबर तक ये जो वीक है पूरा, यह इंटरनेशनल फ्रॉड अवेयरनेस वीक के रूप में जाना जाता है। अगर हम इस कैंपेन की बात करें तो ये जो कैंपेन था वह पहले लॉन्च किया गया था कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक को से लड़ने के लिए यह कैंपेन स्टार्ट किया गया था, लेकिन अब इस कैंपेन को और एक्सटेंड कर दिया गया है। अब इस कैंपेन को साइबर फ्रॉड से लड़ने के लिए भी यूज़ किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने वल्चर एक्शन प्लान 2020 से 2025 लॉन्च किया है? और इसका सही आंसर है option D, ministry of new and renewable energy.
Sorry ministry of environment, मैं भी क्या, ठीक है। Which ministry has launched vulture action plan 2020 से 25, ये गलत था, ठीक है। तो इसका सही आंसर है मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट। एनवायरनमेंट ने लॉन्च किया है वल्चर एक्शन प्लान 2020 से 2025, जो कि मिनिस्टर हैं हमारे environment forest and climate change के जो मिनिस्टर हैं प्रकाश जावड़ेकर, उन्होंने लॉन्च किया एक वल्चर एक्शन प्लान। ये जो एक्शन प्लान जो होगा वह पूरे पाँच साल का प्लान है, ये 2020 से स्टार्ट होकर 2025 तक चलेगा। इसमें जो वल्चर्स होते हैं ना उनको प्रोटेक्ट करना और उनको कंजर्व करना है। अब अभी एक्चुअली क्या चल रहा है कि ना अभी जो वल्चर की जो पॉपुलेशन है वह बहुत तेज़ी से डिक्लाइन हो रही है और ये पूरे वर्ल्ड में हो रहा है, इंडिया में नहीं, पूरे वर्ल्ड में ही वल्चर की पोजीशन जो पॉपुलेशन है वो बहुत तेज़ी से डिक्लाइन हो रही है। अब इस प्रोजेक्ट को 2025 तक रखा गया है। इसका मतलब यह है कि जो डिक्लाइन हो रही जो पॉपुलेशन है वल्चर की उसको तो रोकना ही है, ठीक है। इसी के साथ हमें वल्चर की जो पॉपुलेशन के जो नंबर्स हैं उनको भी इंक्रीज़ करना है। इंडिया में नाइन तरह की स्पेसीज पाई जाती हैं वल्चर की, जैसे कि नाम देख लेते हैं एक बार। पहला है ओरिएंटल वाइट बैक्ड, दूसरा है लॉन्ग बिल्ड, तीसरा है slender billed, fourth Himalayan, fifth red headed, next है इजिप्टियन, नेक्स्ट है बियर्ड और फिर अगला है cinereous and the Eurasian griffon. अगर हम जानते हैं इनका स्टेटस, अगर हम बात करें 1990 से लेकर 2007 तक, तो जो तीन जो जो प्रजातियाँ हैं, ठीक है, जो इनकी वैरायटीज़ हैं वल्चर की, वो काफ़ी ज़्यादा एंडेंजर्ड हो गई थी, क्रिटिकली एंडेंजर्ड में चले गई थी। जैसे कि कौन कौन सी, oriental white backed, long billed और स्लैंडर बिल्ड, ये तीन जो वल्चर हैं वह क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पेसीज में, जबकि जो रेड हेडेड वल्चर्स जो हैं वो भी क्रिटिकल इंडेंजर्स में थे, और जो इजिप्टियन वल्चर्स जो हैं वह एंडेंजर्ड है, और जबकि जो हिमालयन बियर्डेड और सिनेरस वल्चर जो है वह नियर थ्रेटन्स है। ये सारे जो उनका स्टेटस है उनके बारे में है कि कौन से क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, कौन से थ्रेटन्ड है, नियर थ्रेटन्ड है और कौन से एंडेंजर्ड है, ठीक है। और एक मेन जो कारण जो है कि जो पॉपुलेशन जो उनकी कम हो रही है वल्चर्स की, उसका कारण है डाइक्लोफेनिक, ठीक है। ये क्या है, ये एक veterinary non steroidal anti inflammatory drug है, ठीक है, जो कि इन्फ्लेमेटरी मतलब ये ना क्या, ये जो ड्रग है ना, ठीक है, ये पेन को पेन से ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है इस ड्रग्स का, ठीक है। और इसकी वजह से ना डिसीजेज हो जाती हैं, ठीक है। और जब जब जो भी एनिमल को डाइक्लोफेनिक के इंजेक्शन वगैरह दिए जाते हैं, जब वो मर जाता है, ठीक है, फिर वल्चर आके उनको खाते हैं, तो उसकी वजह से जो वल्चर हैं, ठीक है, वो मर रहे हैं। जो मेन रीज़न है वो ये ड्रग्स है, डाइक्लोफेनिक।
ठीक है, कुछ प्लान्स हैं जो कि वल्चर के लिए चलाए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा हैं। ठीक है, जैसे कि ministry of environment forest and climate change ने रिलीज किया एक एक्शन प्लान वल्चर कंजर्वेशन के लिए 2006 में। इसी के साथ सेंट्रल जू अथॉरिटी और बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी जिसे बी एन एच एस बोलते हैं, उन्होंने स्टैब्लिश किया था vulture conservation breeding programme. एक प्रोग्राम भी है वल्चर सेफ जॉन प्रोग्राम। ये कुछ प्रोग्राम है जो कि वल्चर को प्रोटेक्ट करना, उनको प्रिजर्व करना, उनको कंजर्व करने के लिए चलाए जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता जिसे बोलते हैं टॉलरेंस दिवस किस दिन मनाया जाता है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 16 नवंबर को। ठीक है, 16 नवंबर को इंटरनेशनल डे फॉर टॉलरेंस जो है वह ऑब्जर्व किया जाता है। इस बार की जो थीम है वह tolerance is acceptance, respect and appreciation of world culture and ways of being human. अब ठीक है, इस डे के बारे में जानते हैं कि ये जो डे है वह यूनेस्को के द्वारा मनाया, मतलब इसको कि यूनेस्को के द्वारा डिक्लेयर किया गया है ये जो डे है। ठीक है, और कई और भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनके द्वारा डिक्लेयर किया गया है। अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने रिजोल्यूशन पास करवाया था 1995 में कि हम नेक्स्ट ईयर से जो है वह 16 नवंबर को यह दिन सेलिब्रेट करेंगे और 1996 में यह दिन पहली बार मनाया गया था। ठीक है, यहाँ पे ये सारी इन्फॉर्मेशन भी है, आप एक बार देख सकते हो। और इसी और इसी मतलब 1995 में ही यूनाइटेड नेशन ने ही, ठीक है, वन ट्वेंटी फाइव एनिवर्सरी जो थी महात्मा गांधी की, ठीक है, और उनके उस पर, ठीक है, रिमेम्बरेंस करते हुए, कॉमेमोरेट करते हुए एक अवार्ड भी ऑर्गेनाइज किया था और उस अवार्ड का नाम था, एक सेकेंड, ठीक है, मदनजीत सिंह प्राइज़। ठीक है, उस अवार्ड का नाम था मदनजीत सिंह प्राइज़। जानते हैं मदनजीत सिंह कौन थे? ठीक है, जिनके नाम पर इन्होंने यह प्राइज़ रखा था। यह इंडियन डिप्लोमेट थे जो कि बॉर्न हुए थे लाहौर में ब्रिटिश इंडिया टाइम पर 1924 में। इन्होंने एक्टिवली पार्ट किया था महात्मा गांधी जी के 1942 में जो क्विट इंडिया मूवमेंट में इन्होंने एक्टिवली पार्ट पार्टिसिपेट किया था। फिर उन्होंने इंडियन फॉरेन सर्विस को 1953 में ज्वाइन कर लिया था। इन्होंने कई सारी कंट्रीज़ में सर्व किया जैसे Greece, Yugoslavia, Sweden, Spain, Sweden, USSR और डेनमार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मैनुअल मोरिनो को सत्ता से बाहर कर दिया, वह किस देश के राष्ट्रपति थे? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए पेरू। मैप में लोकेशन देखते हैं, साउथ अमेरिका की एक कंट्री है पेरू। ठीक है, ये साउथ पैसिफिक ओशियन के देखो यहाँ पर कोस्ट पे भी लगता है पैसिफिक ओशियन के पेरू, पेरुवियन करंट भी है एक। ठीक है, इसकी जो कैपिटल है वो लीमा है, काफ़ी ईस्टर्न काफ़ी वेस्ट कोस्ट पे है ये, और यहाँ की करेंसी सोल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, pm modi third annual Bloomberg new economy forum में एक भाषण देंगे। ब्लूमबर्ग न्यू इकोनॉमी फोरम की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 2018 में।
प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जो कि डिलीवर करेंगे और एड्रेस करेंगे third annual Bloomberg new economy forum को, ठीक है, 17 नवंबर को इन्होंने ये जो मीटिंग थी third annual Bloomberg new economy इसको एड्रेस किया है। ब्लूमबर्ग न्यू इकोनॉमी फोरम की बात करें तो ये स्टैब्लिश हुई थी 2018 में मिस्टर मिशेल ब्लूमबर्ग के द्वारा। ये क्या करती है, वर्ल्ड की इकोनॉमी से रिलेटेड जितनी भी क्रिटिकल चैलेंजेस जो फेस कर रहा है वर्ल्ड इकोनॉमी से रिलेटेड, उनके सॉल्यूशन और उनको एड्रेस किया जाता है इस मीटिंग में। अगर हम बात करें तो यह इसकी थर्ड मीटिंग है। इससे पहले जो इसकी फर्स्ट मीटिंग हुई थी वो सिंगापुर में हुई थी और दूसरी बीजिंग में, ठीक है। इनके अंदर जो टॉपिक्स होते हैं इस मीटिंग में जो डिस्कशन किए जाते हैं, जिन प्रॉब्लम्स होती हैं, ठीक है, जो भी करंट क्रिटिकल प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे कि ग्लोबल इकोनॉमी मैनेजमेंट से रिलेटेड, ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट से related, technology, urbanisation, capital market, climate change और इंक्लूजन, इनसे रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं उन सारी प्रॉब्लम्स को एड्रेस किया जाता है इस मीटिंग में। और इस साल जो टॉपिक्स रहेंगे वो रहेंगे कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक की वजह से जो वर्ल्ड में इकोनॉमी जो फेसेस कर रही है और इकोनॉमी में जो क्राइसिस आ रहे हैं, वह डिस्कशन का टॉपिक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालाबार अभ्यास 2020 के दूसरे चरण का आयोजन कहाँ किया जाएगा? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, अरेबियन सी। ये सेकंड फेज जो है एक्सरसाइज मालाबार 2020 का वह कंडक्ट किया जाएगा 17 से 20 नवंबर को, ठीक है, चल रहा है। ये नॉर्दर्न अरेबियन सी में किया जा रहा है। इसे जो पहले फर्स्ट फेज जो था एक्सरसाइज मालाबार 2020 का 3 से 6 नवंबर को बे ऑफ बंगाल में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीपम के साथ हाल ही में किस संगठन ने एसेट मोनेटाइजेशन पर सलाहकार सेवाओं के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? और इसका सही आंसर है option D, World Bank. World Bank और दीपम दोनों ऑर्गेनाइजेशन ने मिलकर एक एग्रीमेंट साइन किया है जिसमें असेट, असेट मोनेटाइजेशन पर एडवाइजरी सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए यह एग्रीमेंट साइन हुआ है। डिपार्टमेंट, दीपम की फुल फॉर्म होती है department of investment and public asset management, जिन्होंने एग्रीमेंट साइन किया है वर्ल्ड बैंक के साथ, ठीक है। इस एग्रीमेंट में ये है कि दोनों ही ऑर्गेनाइजेशन मिलकर जितने भी असेट्स मोनेटाइजेशन हैं उससे रिलेटेड, ठीक है, जितनी भी एडवाइजरी सर्विसेज जो होंगी वो इनके द्वारा प्रोवाइड की जाएंगी। और कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था ऑपरेशन थंडर 2020 समाचारों में है, यह निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? और इसका सही आंसर है option C, against environmental crime. ये गलत है क्योंकि आईआरसीटीसी ने ऑर्गेनाइज किया है भारत दर्शन दक्षिण भारत यात्रा हैदराबाद और सिकंदराबाद से। सेकंड बिल्कुल ठीक है कि रशिया जो है वो होस्ट कर रहा है BRICS science innovation and technology summit, ये भी ठीक है। बिरसा मुंडा को धरती अब्बा और फादर ऑफ द अर्थ के रूप में जाना जाता है, जबकि इसका आंसर है राजस्थान, जहाँ पर स्टैचू ऑफ पीस को रिवील किया गया है। आप सभी के लिए क्वेश्चन है, कीथम झील जिसे हाल ही में रामसर साइट की सूची में जोड़ा गया है, यह किस शहर में स्थित है? और टोटल रामसर साइट्स हो गई हैं 41।
और 17 नवंबर के रिविजन क्वेश्चन, पहला है ट्रिस्टन डा कुन्हान आइलैंड जो है क्या यह नॉर्थ अटलांटिक ओशियन में है? सेकंड क्वेश्चन है महाराष्ट्र ने लॉन्च किया जीवन सेवा ऐप। नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ल्ड की फर्स्ट ट्रैम लाइब्रेरी चिल्ड्रंस के लिए क्या यह कोलकाता में इनॉग्रेट की जा रही है? नेक्स्ट क्वेश्चन है पुर्टो रिको क्या यह इटली में एक प्लेस है? आप इनके आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। इसी के साथ आज का करंट अफेयर यहीं समाप्त होता है। Thank you so much.